दोस्तों, ये कहानी है सेठ जी और उनके लड़के गोपाल की। सेठ जी की एक छोटी सी कपड़ों की दुकान है। वो अपने कपड़े की दुकान पर बैठे हुए थे। तभी अचानक गोपाल को पैर में चोट लग जाती है और रोता हुआ इनके पास आता है। और सेठ जी उसे जैसे ही रोता हुआ देखते हैं और उसके पैर से खून बहता हुआ देखते हैं, वे तुरंत उसे अपनी गोद में उठाते हैं और वहाँ से बिना चप्पल पहने चले जाते हैं, भाग जाते हैं। और दौड़ते दौड़ते वह कब क्लिनिक पे पहुँच जाते हैं उन्हें पता भी नहीं चलता है। वो डॉक्टर के पास आते हैं, उसे दिखाते हैं और कहते हैं कि आप चाहिए तो इसे एडमिट कर लीजिए, जो करना है करिए, महँगी से महँगी दवाइयाँ दीजिए, लेकिन जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। डॉक्टर साहब कहते हैं घबराने की कोई भी बात नहीं है, इतनी सिर्फ थोड़ी सी चोट लगी है जो मरहम पट्टी करने पर ठीक हो जाएगी। अब सेठ जी बोलते हैं कि नहीं नहीं, आपको चाहिए तो टॉनिक दे दीजिए, कुछ दवाइयाँ दे दीजिए जिससे जल्दी से जल्दी ठीक हो सके और इसका दर्द जल्दी से जल्दी खत्म हो जाए। तो डॉक्टर साहब बोलते ठीक है मैं देता हूँ, लेकिन घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप निश्चिंत होकर के घर पे जाइए। और वहाँ से निकलने के बाद एक गोपाल को गोद में लेते हैं और वहाँ से सीधे दुकान पर आते हैं। दुकान पर अपने नौकर को कहते हैं एक काम करो, तुम मैं घर पे जा रहा हूँ, तुम सीधा घर पे कुछ मेवे और फल वगैरह लेकर के आ जाओ, क्योंकि बच्चे का इतना खून बह गया है तो इसकी खून की भरपाई करने के लिए इसे सब खिलाना ही पड़ेगा। तभी रामू जो उनका नौकर था वो देखता है कि सर आपका तो शर्ट जो है, ब्रांडेड शर्ट, वो ख़राब हो गया है, खून लग गया है। तो बोलते हैं कि अरे बच्चे के सामने शर्ट की क्या औकात है, ऐसे तो कितने शर्ट इस पर कुर्बान है, तुम शर्ट का छोड़ो, शर्ट दूसरा आ जाएगा, तुम ये सब लेकर के झट से घर पर आ जाओ। और जो सेठ जी रहते हैं वो अपने घर पर चले जाते हैं। इस घटना को बीते हुए चालीस साल हो गए दोस्तों। अब वह छोटी सी कपड़ों की दुकान एक बड़े से शोरूम में बदल जाती है और सेठ जी अब एक वृद्ध हो चुके हैं और वो एक घर पर ही रहते हैं और गोपाल पूरे शोरूम की देखभाल वही करता है। गोपाल अपने शोरूम पर था, तभी उसे अचानक से एक फ़ोन आता है जो उसकी वाइफ का रहता है। वो कहती है कि अरे आपके पिताजी खाट पर से गिर गए हैं, उन्हें काफ़ी चोट लग गई है। तो बच्चा कहता है कि अरे यार उनको बोला था कि खाट पर मत सोया करें, नीचे क्यों नहीं सोते हैं, अभी उनको चोट लग गई, ठीक है देखता हूँ मैं। फिर उसने रामू काका को ही बोलते हैं, जो रामू काका जो उनके यहाँ पे पहले नौकर थे वो अभी वो भी वृद्ध हो चुके हैं। उन्हें बोलते हैं काम करिए, आप घर पे जाइए, देखिए क्या हुआ उन्हें, और अगर ज़्यादा चोट लगी है तो उन्हें हॉस्पिटल लेकर के चले जाइएगा, मैं डायरेक्ट हॉस्पिटल ही आ जाऊँगा।
तो रामू काका उसे देखते हैं गोपाल की तरफ़ और बेमन से वहाँ से निकल लेते हैं। वो काफ़ी वृद्ध हो चुके हैं, वो धीरे धीरे पहुँचते हैं वहाँ पर। और जैसे वहाँ पर पहुँचते हैं, देखते हैं कि काफ़ी खून बह चुका है और काफ़ी चोट लगी है। वो उन्हें उठाते हैं और किसी तरह से रिक्शे में उन्हें लेकर के क्लिनिक पर पहुँचते हैं। और क्लिनिक पर जाने के बाद में उनकी मलहम पट्टी करते हैं डॉक्टर साहब। तब तक जो गोपाल है वहाँ पर पहुँचता है। दोस्तों, यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जो 40 साल पहले जो दूरी एक पिता ने अपने पुत्र को गोद में लेकर के 10 मिनट में पूरी की थी, आज वही दूरी उस लड़के को, उस गोपाल को कार से पूरी करने में दो घंटे लग गए दोस्तों। और जैसे ही गोपाल वहाँ पहुँचता है, डॉक्टर साहब कहते हैं कि खून काफ़ी बह चुका है, काफ़ी कमजोरी आ सकती है इन्हें, तो इन्हें आप एडमिट कर दीजिए। गोपाल कहता है एडमिट करने की क्या ज़रूरत है, आप मरहम पट्टी कर दीजिए, ठीक हो जाएँगे, कोई बात नहीं है। फिर डॉक्टर साहब बोलते हैं कि एक काम करते हैं, इन्हें कुछ महँगी दवाइयाँ लिख देता हूँ जिससे कि ये जल्दी से जल्दी रिकवर हो जाएँगे, ठीक हो जाएँगे। फिर गोपाल बोलता है महँगी दवाई की क्या ज़रूरत है डॉक्टर साहब, वैसे भी ये तो कुछ करते नहीं है, घर पे ही बैठे रहते हैं, तो दो की जगह पे चार दिन में ठीक हो जाएँगे, तो क्या फ़र्क पड़ता है। अब ये सुनने के बाद में डॉक्टर ने अपना आपा खो दिया, उसे रहा नहीं गया और उसने गोपाल को चालीस साल पहले वाली वो बात बता दी। और ये सुनने के बाद में गोपाल की आँखों से आँसू आने लगे और उसे पश्चाताप होने लगा। वो अपने पिता की तरफ देखता है और उनके चरणों को छू करके रोने लगता है। तभी उसकी वाइफ का यानी कि बहू का फ़ोन आ जाता है और कहती है, अरे पिताजी के खून से तो एक बहुत महँगा कालीन खराब हो गया है, क्या करूँ? तो गोपाल कहता है कि कालीन तो आ जाएगा, दूसरा खरीद लेंगे हम। एक काम करो, तुम पिताजी का जो बिस्तर है उस पर नया चादर डाल के उसे अच्छे से तैयार करो, मैं उन्हें वहाँ पर लेके आ रहा हूँ। और यह सुनने के बाद में सेठ जी, जिन्हें काफ़ी चोट लगी थी, वो अपने बेटे के मुंह से ऐसी बातें सुन करके काफ़ी खुश होते हैं और उनके आंखों से आंसू निकल आते हैं। और इस समय उनकी आंखों में दुख के आंसू नहीं, खुशी के आंसू थे। और उनके लड़के के मुंह से निकला हुआ वह कुछ शब्द उनके लिए दवा और मरहम का काम करता है। दोस्तों, हम आजकल अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में इतने व्यस्त हो चुके हैं कि शायद हमें अपने माँ बाप को कॉल करने का भी समय नहीं मिलता है। लेकिन माँ बाप ऐसे होते हैं कि वो सिर्फ एक हमारे रिंग टोन से वो दिन भर इसका इंतज़ार करते हैं कि काश एक बार तो कॉल आ जाए, एक बार तो कॉल आ जाए, कम से कम हमारे इतना बोलते हैं कि बच्चे सुरक्षित हैं, सही हैं।
याद रखिएगा दोस्तों, पिता पिता ही होता है, कोई दूसरा उसका स्थान नहीं ले सकता। धन्यवाद।